एक एतियासिक दिन है पूरे भारत के लिए और पूरे विश्व के लिए करी परी क्योंकि बरसों पुरानी जो विवाद चली आ रही थी उसको सुप्रेम कोट ने आज अपने निर्णे में निर्णे किया है और इस निर्णे को हमें सब को मानना चाहिए है क्योंकि भारत की सबसे बड़ी अदालत है इसलिए उसका निर्णे सरमाने हैं और हम उसको तस्लिम करते हैं और जो भी उन्होंने दिशाने देश जारी किये हैं वो भी हमारे लिए मानने हैं और इससे ना तो किसी पक्ष की जीत हुई है ना किसी पक्ष की हार ये नियाए पालिका की जीत है चुए नियाए पालिका ने जो भी वाड़िक दिया है तो वो नियाए को हित्मे रखकर के हर पक्ष के सम्मन में उसको करते हुए दिया है हमें इसको मानते हुए मैं चुए आज विश्ट प्रसिद दरगा अज़रत खौजा मुहिंगी चिश्टी रहमतर रहे है ये विश्ट ने इसलिए प्रसिद है कि आप अज़रत मुहमद मुस्तुफा सल्लाब सलम जिनका बर्थड़े है जिनका भी मनाया जाएगा उनकी रहे हैं और मैं उनका रियल ब्लड हूँ तो मैं इसलिए महबत आपसी भाईचारे का पैगाम देता हूँ चुके हमारे प्रॉफट मुहमद जो दुनिया में तश्रीफ लाए वो सिर्फ मुस्लमानों के लिए ही तश्रीफ नहीं लाएते हैं बलके पूरी काइनात के लिए तश्रीफ रहाते हैं इसलिए उनको रह्मत लेल आलमेन का जाता है कि वो पूरे आलम के लिए रहमत हैं और उनको आलम के लिए रहमत बना करके बिज़ा गयता हूँ नहोंने किस तरह से सब्रों तेहमुद से हमें काम लेना हैं वो सिखाया किस तरह से हमें अमनो आज्टी आज भी ये पेघام हर खांकाओं से जितनी खांकाओं हैं मुएसे दिया जा रहा है मैंने हिंदुस्तान की जितनी बड़ी बड़ी दरगाएं है वहां पर ये दिशान जारी कर दिया है कि आप अपने अपनी खांकाओं से मेसिज्ज पब्लिक के लिए जारी करें कि जो फैसला आया है, इसको तस्लीम करें और इसको तस्लीम करते विए आपस में आए बाइचारे का माहौल बनाया कर रखें और देश में कोई इस कस्म की स्थिति पैदा ना होने दें अपनी तरफ से या इस कस्म का कोई काम ऐसा ना करें जिससे दूसरे मधब के लोगों की आस्ता को ठेस पहुँचे और माहौल बिगड़ है इसलिए मैं दुबारा फिर अपील करना चाहूंगा पूरे देश्वासियों से और देश्वासियों साथ हिंदू मुस्लिम से किसाई जितनी यहां पर धर्म विराधमान हैं हिंदुस्तान के अंदर उन सब से यह करना चाहूंगा कि आप में इस फैसले को तस्लीम करते वे भाई चाहरे का माहौल बनाए रखें अमनो आच्टी की फिज़ा कायम रखें और एक ऐसी मिसाल विश्व के सामने यह रखें कि हम बारतवासी अमन पसंद हैं हमें हम से रहना आता है हमें किसी के वह नहीं है प्लस जो सबसे बड़ी बारत उनको हम सफल नहीं होने देंगे सफल नहीं और दूसरी सबसे बड़ी चीज जो इसके नेरा ही है कि मैं उन मुस्लिम एड़ुकेट्स का शुक्रिया आदा करता हूं कि उन्होंने अपने अपने-पने हिसाब से जितनी महनत केस को लड़ने में की हैं और जो दस्ताव झाल झाल